आज हम आपको जानकारी दिलवाने जा रहे हैं जाड़े के मौसम में दुधारू पशुओं का चारा प्रबंधन हम कैसे करें। तो आइए देखते हैं, लेते हैं जानकारी।
किसान भाइयों, खास करके जैसी चर्चा चल रही है तो चारा का प्रबंधन तो आपको सालों भर करना आवश्यक होता है, लेकिन खास करके अगर हम ठंड के मौसम की बात करें तो इसमें चूँकि मौसम विपरीत होता है और इस समय में आपको अगर पशुओं का स्वास्थ्य अगर अच्छा नहीं रहता है तो आपको उसमें अन्य बीमारियों की संभावनाएँ रहती हैं। और ख़ास करके ठंड के मौसम में आपको संतुलित आहार जो है वो देना अनिवार्य हो जाता है पशुओं को, खास करके दुधारू अगर पशुएँ दूध दे रही हैं तो उनका दूध का पैदावार भी कम हो जाता है। तो ऐसे समय में किसान भाइयों आपको चारे का प्रबंधन जो है खास करके ठंड के मौसम में आपको बहुत अच्छे ढंग से करने की आवश्यकता जो है वो होती है। और किसान भाइयों, खास करके जब हम पशुओं में और हम आय दुगुनी करने की बात करते हैं किसान भाइयों, तो उसके लिए निश्चित तौर पे आपको जो चारे का प्रबंधन जो है, जैसे मैंने कहा कि सालों भर करने की आवश्यकता होती है। खास करके आप देखें किसान भाइयों कि आप लोग किसान जो पशुओं को पालते हैं तो चारा का प्रबंधन सही नहीं करते हैं, तो आपको चाहे कोई भी दुधारू पशु हैं या कोई भी पशु हैं तो उसमें आपको जो लाभ मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। खास करके जैसे हम चारा प्रबंधन की बात करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको उसमें हर तरह का भोजन, उसमें खाद खाद्यान्न भोजन भी और ख़ास करके उसमें जो हम रफेज में जैसे हम सब गेहूँ का हो गया या धान के भी हमारे पास किसान भाइयों के पास वो वाला, इसके साथ साथ अगर आप हरे चारा का भी प्रबंधन करते हैं और जो अनाजीय कंसंट्रेट की मैंने बात किया वो भी करते हैं, तो आपका स्वास्थ्य पशुओं का अच्छा रहेगा और आपको सही मुनाफा मिलेगा। अगर हम चारे की बात करें किसान भाइयों, तो खास करके आपके लिए सबसे अच्छे ढंग से उपलब्धता की हम बात करें तो मक्का का चारा। तो मक्का का चारा जो होता है वो आपको जैसे वो हम खरीफ में भी लगाते हैं, रबी में भी लगाते हैं, तो खासकर किसान भाइयों आपको यह आदत डालनी पड़ेगी कि मवेशियों के लिए हमें चारा भी उत्पादन करना है अपने अन्य अनाजीय दलहनी तिलहनी फसलों के साथ। तो यह प्रश्न ये उठता है कि आप अपने चारा की फसलें आप तो निश्चित तौर पे जो आपके पास एक नंबर की खेत है उसमें आप खाद्यान्न का उत्पादन करें, जो आपके दो या तीन नंबर है टार क्षेत्र की भूमि है तो वहाँ पे आप ज़रूर जो उपयुक्त हमारी चारा की फसलें हैं उसको करें। खासकर जैसे मैंने कहा मक्का की बात करी तो मक्का बहुत ही बढ़िया आपकी सुपाच्य होती है, अधिक पौष्टिक वाली होती है, मुलायम होती है और पशुएँ बहुत इसको स्वाद लेके खाती हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका हम किसान भाइयों हम साइलेज भी बना सकते हैं। साइलेज का एक प्रिजर्व हमारा एक फॉडर हुआ जो हम जब जैसे हमारे पास जब ग्रीन अवेलेबिलिटी नहीं होती है, जैसे खासकर ग्रीष्मकालीन ऋतु में, तो उसमें हम इसके साइलेज जो हम मक्का की बनाते हैं तो वो हम अपने पशुओं को दे सकते हैं जो कि पौष्टिक आहार होती है। और अन्य हम चारे की बात करें तो जैसे कि आप देखेंगे तो आपकी ज्वार है, बाजरा है, नेपियर ग्रास है, हाइब्रिड नेपियर ग्रास है या लोबिया है, तो इन सभी फसलों का समायोजन करके अगर आप अपने खेतों में इसको अगर आप उपज करते हैं तो आपके पशुओं को भी यह चारा जो है उपलब्ध हो पाएगा। और इसमें बहुत अच्छी अच्छी जो है आपकी जो मैंने चारे की बात करी तो उससे आप अपने पशुओं का जो संतुलित आहार हम कहते हैं वो आप प्राप्त कर सकते हैं और आप अच्छी आमदनी उससे प्राप्त कर।